नमस्ते, मैं हूँ doctor Suresh, teacher education simplified channel में आपका स्वागत है। यह वीडियो है नियर पॉड के बारे में। नियर पॉड एक ऐसी वेबसाइट है जिसमें आप पाँच मिनट में एक डिजिटल लेसन बना सकते हैं। वहाँ पर सारे रिसोर्सेस होते हैं, टीचर्स को चाहिए कि सिर्फ वो रिसोर्सेस को कलेक्ट करे और उससे एक लेसन बनाए। दूसरी फैसिलिटी नियर पॉड में ये मिलती है कि आप स्टूडेंट के साथ वो लेसन लाइव शेयर कर सकते हैं, तो स्टूडेंट्स आपके साथ ही वो लेसन देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं। इसमें हमें ब्राउज़र ओपन कीजिए, उसमें आप डालिए नियर पॉड, जो वेबसाइट आएगी इस तरह से वेबसाइट आएगी नियर पॉड की। आपको इसमें as a teacher sign in करना है। पहली बार जाएंगे तो आपको साइन अप करना होगा, आपका नाम, लास्ट नेम और स्कूल का एक ईमेल आईडी आपको देना होगा। हम अगर ट्रायल के लिए पर्सनल ईमेल आईडी भी देते हैं तो काम चल जाता है। इस तरह से साइन इन करना होगा। उसके बाद एक लिंक आपके ईमेल पर आएगी, उस ईमेल पर आप क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ जाएगी तो आपका भी ईमेल वेरीफाई हो जाएगा और आपका यहाँ एक फ्री अकाउंट आ जाएगा। तो बेसिकली ये जो फैसिलिटी है नियर पॉड की, ये पेड वर्जन में है, लेकिन इसके लिए हमें ट्रायल वर्जन एक मंथ तक ले सकते हैं और इसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा 50 एम बी तक की स्पेस मिलती है। नियर पॉड के इस होम पेज पर आने के बाद देखिए यहाँ पर है नियर पॉड लाइब्रेरी। इसमें हम सर्च कर सकते हैं टीचर्स ने पहले से बनाए हुए लेसन्स। यहाँ पर आप देखिए फ्री या पेड है, कौन से लेसन्स आपको चाहिए, कौन से सब्जेक्ट के चाहिए, कौन से स्टैंडर्ड के लिए चाहिए, किस टाइप के चाहिए, ये लेसन्स यहाँ पर मिल जाते हैं। तो ये पूरी लाइब्रेरी है जो यहाँ टीचर्स ने बनाए हुए हैं। याद रखिए जब आप लेसन बनाएंगे तो वो लेसन भी इसी लाइब्रेरी में आ जाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि आप जो भी लेसन यहाँ बनाते हो उसका जो कॉपीराइट होता है या फिर उसका जो राइट होता है वो इस वेबसाइट का होता है, क्योंकि आपने वो लेसन इस वेबसाइट पर बनाया है इनके रिसोर्सेज का यूज़ कर कर। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद अगर ये रिपोर्ट का ऑप्शन है, रिपोर्ट में आप देखेंगे कि आपने इससे पहले अगर कुछ लेसन बनाए हुए हैं तो उस लेसन्स का जो रिकॉर्ड है वो यहाँ पे आएगा। ब्राउज़र में यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पर हम देख सकते हैं। अब ये जो है ये मैंने पहले वाला एक सैम्पल लेसन बनाया है मिसलेनियस नाम से। तो ये लेसन मैं चाहूँ तो जूम में भी लाइव करा सकता हूँ। अभी ये बेटा वर्जन है, मतलब ये ट्रायल वर्जन है, लेकिन हम जूम में यूज़ कर सकते हैं। लाइव लेसन हम कर सकते हैं या फिर स्टूडेंट्स पेज कर सकते हैं। लाइव लेसन में जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो स्टूडेंट लाइव है, वो स्टूडेंट यहाँ पे लाइव ज्वाइन कर सकते हैं और आप जिस तरह से लेसन को रन करेंगे, उस तरह से लेसन स्टूडेंट आपके साथ ही देखेंगे। तो देखते हैं कि लेसन को किस तरह से किया जाता है। यहाँ पे आइए लेसन इन Nearpod. अगर आप लेसन इन गूगल स्लाइड में जाते हैं तो यहाँ पे गूगल ड्राइव ओपन हो जाएगा, लेकिन उससे कुछ फ़ायदा नहीं, हमें लेसन इन Nearpod में ही करना है। लेसन मतलब इसमें हम ये कह सकते हैं कि स्टोरी बोर्ड होते हैं या फिर स्लाइड्स होते हैं, हमें वन बाय वन वहाँ पे कंटेंट ऐड करना होता है। ये ऑनलाइन ही होता है तो इसके लिए इंटरनेट होना बहुत ज़रूरी होता है। पहले आप अपने लेसन को नाम दीजिए, उसके बाद शुरू कीजिए वन बाय वन यहाँ पे स्लाइड बनाना। स्लाइड में जैसे हम क्लिक करते हैं तो हमें अलग अलग चीज़ें यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ये फैसिलिटीज़ इसी वेबसाइट पर है। वीडियोस, जो भी वीडियो आपको सर्च करना है, जो वीडियो आपको ऐड करना है, आप वो वीडियो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। सेव सेव पे क्लिक करने के बाद इस स्लाइड में ये वीडियो आ गया है। अब हम नेक्स्ट स्लाइड करते हैं। आप सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर एक एक ट्राई करके देख सकते हो। वेब कंटेंट में आने के बाद आपको जो भी लिंक यहाँ पर पेस्ट करनी है, आप पहले से कॉपी पेस्ट करके रखिए और ओपन करने के बाद आप उसको यहाँ पे पेस्ट कीजिए और सेव कीजिए। नेक्स्ट स्लाइड। यहाँ पे कुछ अच्छे रिसोर्सेज भी है, जैसे Nearpod में कुछ थ्री इमेजेस भी दिए हुए हैं, तो हम वो भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं कौन कौन से आपको इमेजेस चाहिए। सिलेक्ट करना है, डन पे क्लिक करना है, वो थ्री वाला इमेज यहाँ पे आ गया है। तो ये सारे रिसोर्सेज यहीं पर है, आप अलग अलग रिसोर्सेज से भी ले सकते हैं। यहाँ पे कुछ हमें जो भी कुछ इमेजेस चाहिए होगी यहाँ पे सर्च कर सकते हो।
तो यहाँ पे कॉपीराइट का इशू नहीं है क्योंकि ये यहाँ पे स्पॉन्सर किया गया है, इसलिए यहाँ पे कॉपीराइट का इशू नहीं आता है। सिलेक्ट की इमेज और इसमें डाल दी। तो आप सारे जो कंटेंट के हिसाब से जो भी आपको रिसोर्सेज चाहिए यहाँ पर ऐड कीजिए और ये भी यहाँ देखिए कि ये साइज़ कितना हो रहा है। आप ये पीडीएफ पीडीएफ फ़ाइल डाल सकते हैं, यहाँ पे कुछ लाइव स्ट्रीम होगा ट्विटर का, वो भी यहाँ पर डाल सकते हैं, ऑडियो डाल सकते हैं। यहाँ पर कुछ बीबीसी के वीडियो हो गए एजुकेशनल, वो भी हम यहाँ पे डाल सकते हैं। ऑफकोर्स फिर से एक बार इसमें कॉपीराइट का कोई इशू नहीं आएगा क्योंकि यह पे स्पॉन्सर किया गया है बीबीसी की तरफ़ से। इस तरह से हो गया है, इसका साइज़ टोटल हो गया है वन पॉइंट थ्री एम बी। तो यहाँ पर अब हमें ये प्रीव्यू करना है किस तरह से दिखता है ये जानने के लिए। स्टूडेंट को ये इस तरह से दिखेगा। अगर आपका इंटरनेट का स्पीड अच्छा है तो ये जल्दी जल्दी होगा, अगर नहीं तो ये थोड़ा लैग इसमें आएगा। तो ये लास्ट वाली स्लाइड आई है जिसमें हमने बीबीसी से कुछ, ये हमने इमेज ली थी पुणे की आगा खान पैलेस की। इस तरह से स्टूडेंट वो देख सकते हैं। थ्री डी से लिया था, स्टूडेंट इसका एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ये प्रीव्यू है, प्रीव्यू इस तरह से स्टूडेंट को जो है ये पूरा लेसन दिखने वाला है। आप प्रीव्यू देखने के बाद इसको क्लोज कीजिए और लेसन को क्रिएट कीजिए। तो ये सारे जो आपने स्लाइड लिए हुए सारों को कंबाइन करके इसका जो लेसन है क्रिएट हो गया है। यहाँ पर आप इसको नाम दीजिए और उसका डिस्क्रिप्शन भी दीजिए, ग्रेड लिखिए, सब्जेक्ट कीजिए एंड सेव एंड एग्जिट कीजिए। तो इस तरह से लेसन अभी ये तैयार हो गया है। आप इसको जो है स्टूडेंट के साथ शेयर कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स को आप ईमेल के ज़रिए शेयर कर सकते हैं। तो स्टूडेंट जब क्लिक करेंगे तो यहाँ आएँगे और ये लेसन को देख सकते हैं। यहाँ पे माय लाइब्रेरी में आप क्लिक करेंगे तो आपको आपके सारे लेसन यहाँ पे दिख जाएँगे। ये उसका साइज़ भी दिखेगा, तीन एम बी का हुआ है और ये दो एम बी का है और इस फ्री वर्जन में मुझे फिफ्टी एम बी तक की फ्री मिला हुआ है।
अब ये तैयार होने के बाद शेयर कैसे करना है, लाइव सेशन है या फिर स्टूडेंट्स स्पेस, मतलब स्टूडेंट्स उनको अपने हिसाब से देख सकते हैं, कभी भी लॉगिन कर सकते हैं। अगर लाइव ये उनको कोड चाहिए होगा, ये आप कोड उनको आप ये लिंक इस तरह से भेज सकते हैं ईमेल से या फिर सोशल मीडिया से या फिर गूगल क्लासरूम में भी ये लिंक शेयर कर सकते हैं। ये कोड उनको ऑटोमेटिकली चला जाएगा, जब तक ये कोड उनके पास नहीं होगा उनको ये लेसन नहीं दिखेगा। स्टूडेंट्स को भी इस वेबसाइट पर अकाउंट बनाना होगा, तभी हम इस वेबसाइट पर ये लेसन बना सकते हैं। अगर आप कुछ ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो यहाँ टीचर्स के लिए अलग रिसोर्सेज भी, अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं अलग अलग तो यहाँ पर कुछ वेबिनार दिए हुए होते हैं लाइव। आप अपने हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से इस पर क्लिक करके सारी लिस्ट ब्राउज करें और आपको जहाँ भी लेसन लेना है, जो भी आपको स्किल सीखना है, आप वो वेबिनार यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस तरह से Nearpod की मदद से हम कम से कम समय में अच्छे से अच्छा डिजिटल लेसन बना सकते हैं और स्टूडेंट के साथ शेयर कर सकते हैं, लाइव भी शेयर कर सकते हैं और उनके पेस के हिसाब से भी शेयर कर सकते हैं। Thank you.